हेलो नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का VECTOR EDUCATORS के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर मैं Vikash Sharma बहुत बहुत स्वागत करता हूं। देखिए जैसा कि आपके सामने लिखा हुआ है Double PIE Chart DI, यानी कि Double PIE Chart DI जो कि आपको एग्जाम के अंदर बहुत ज्यादा देखने को मिलती है और ये परसेंटेज पे बेस्ड सबसे ज्यादा होती है, डिग्री और परसेंटेज पे। तो आज जो मैंने लिया है वो प्री लेवल लिया है जिसमें हम परसेंटेज के लेवल पे बात करेंगे और देखेंगे कि अगर इस तरीके का डीआई अगर हमारे पेपर में आता है तो हम उसे किस तरीके से सॉल्व करते हैं। ठीक है, समझने की कोशिश करते हैं। देखिए जैसे कि सबसे पहले हमेशा आपको जो भी डायरेक्शन दी जाए उसको पढ़िए। डायरेक्शन क्या दी गई है आपको, study the pie chart carefully, answer the questions given below. The following pie chart show the run scored by batsman, run scored by the batsman against different countries in one day international, ODI and T20 World Cup matches. Runs scored by batsman in ODI and T20 are 2800 and 2000 respectively. यानी कि अगर यही मेंस लेवल होता तो आपको ये सिंपल डेटा नहीं मिलता बिल्कुल भी, इसी को वो क्या कर देता, घुमा देता डेटा को। लेकिन हम उसी तरीके से करेंगे कि अगर वो डेटा कितना भी घुमा देगा तब भी हम उसको सॉल्व कर पाएंगे। अब एक तरीका तो इसका ये होता है जो कि बेसिक अगर आपने पढ़ा होगा, या तो आपको क्या किया जाएगा, यहाँ पर पूरा टेबल आप बनाओगे, सभी के अलग-अलग स्कोर निकालोगे, उनको उस टेबल में बनाओगे, जिसमें होगा क्या कि आप अननेसेसरी चीजों को भी सॉल्व करोगे जो कि हमको जरूरत होती नहीं। तो ये स्मार्ट तरीका तो नहीं हुआ आपका सॉल्व करने का। अब स्मार्ट तरीका क्या होगा सॉल्व करने का, तो वो देखते हैं। स्मार्ट तरीका होगा कि जैसे क्वेश्चन लिखा हुआ उसको पढ़ो और उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन को सॉल्व करो। क्वेश्चन है, if the batsman played 14 innings against Sri Lanka in ODI and remained not out in 5 innings, find the find his average runs scored against Sri Lanka. तो देखो इसका मतलब ये हुआ कि ओडीआई की बात हो रही है, ओडीआई की बात हो रही है तो 2800 रन है टोटल ओडीआई में, ये आपको पता होना चाहिए। अब मुझे निकालने किसके <coughs> अब मुझे निकालने किसके हैं, मुझे निकालने हैं श्रीलंका के, क्योंकि श्रीलंका के अगेंस्ट खेला है वो बंदा। तो श्रीलंका में ओडीआई में कितने हैं, 9% है। तो अगर मैं 2800 का 9% निकालूंगा तो इसका मतलब क्या हुआ, 28 इंटू नौ, तो मैं लिखूंगा 28 इंटू नाइन। ये तो टोटल उसके रन बनाए गए हैं। अब उस 5 इनिंग्स में वो not out रहा है तो हम डिवाइड वैसे तो करते तो कितने से करते, 14 से, लेकिन 5 में वो not out रहा है तो हम कितने से डिवाइड करेंगे, 9 से डिवाइड करेंगे। 9 से 9 सुंदर तरीके से cancel out. Now 28% is the correct answer. Now we can say 28, यानी कि option A will be the correct. Clear हुई बात? यही होता है प्री का लेवल, इसी को हम बोलते हैं प्री लेवल, और इसी की वजह से हम जैसे कि 40 आउट ऑफ 40 RRB PO, RRB clerk, इन सभी में स्कोर कर पाते हैं मैथ्स के अंदर, इसीलिए कट ऑफ इतना जाता है। ठीक है, तो घबराने की कोई जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लिखा हुआ है, देखिए।
Run scored by batsman against New Zealand in T twenty match are approximately what percent run score against Pakistan in ODI. यानी कि न्यूजीलैंड के तो टी ट्वेंटी की बात हो रही है और पाकिस्तान के ओडीआई की बात हो रही है। तो टी ट्वेंटी आपको पता है 2000 रन और 2000 यानी कि न्यूजीलैंड की बात हो रही है, तो यहां आ जाओ, न्यूजीलैंड कहाँ है, ये 10%, तो 2000 का 10% आप बहुत अच्छे से निकाल सकते हो, कितना निकलेगा आपका यहां पर 200। क्लियर हुई बात आपको, कितना निकला 200, यानी कि 200 ये ऊपर आ गया। अब किससे कंपेयर करना है, कंपेयर करना what percent of run score against Pakistan in ODI. Pakistan 10.5% यानी कि हमारे पास कितना है 2800। इसका मुझे क्या निकालना है, 10.5% निकालना है। तो एक चीज सोचो, इसमें से दो इसको दे दें तो ये कितना हो जाएगा 1400, और इसका अगर दो इसको दे देंगे तो ये कितना हो जाएगा 21%। डिवाइडेड बाय 100 परसेंटेज हटेगा तो 14 इंटू ट्वेंटी वन करेंगे तो ये कितना बनेगा हमारा, 21 का फॉर्म में करेंगे तो मल्टीप्लाई, यानी कि आप सीधा लिख लो, मल्टीप्लाई करने की आपको कोई जरूरत नहीं है। क्लियर हुई इतनी बात, कोई समस्या नहीं। इंटू कितने का कर दो 100 का, तो आंसर आपका यहाँ पर निकल कर आ जाएगा। कैसे निकालोगे देखो, अगर मैं इसे दो से कैंसिल करूं तो ये 7 बनेगा, तो ये दो से करने पर 100 बनेगा। अब ये मल्टीप्लाई करो तो 100 अपॉन सेवन वन फोर्टी सेवन। एक बात, 100 अगर ना लें इसको हम, तो एक बात समझो कि अगर ये 100% है अपने आप में, तो 100 की वैल्यू कितने परसेंट होगी, तो कितना कम है, 47 कम है। तो एक बात बताओ कि अगर 147 इतना परसेंट है तो 100 कितने के बराबर होगा, लगभग पे जाना है, लगभग पे। तो अगर मैं इसको 15 मान के चलूं, तो 15 मान के चलूं तो कितनी बार जाऊंगा, पंद्रह छः नब्बे, पंद्रह छः नब्बे, यानी कि 6 टाइम, यानी कि 60% से तो ऊपर आने वाला है। क्लियर है बात आपको, 60% से अगर मैं इसको लेकर चलना हूं तो अब इसमें अगर मैं हाफ करूंगा तो इसका 7.5 5% बनेगा, तो 65%। तो इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मैं इसमें 7.5 और जोड़ दूंगा इसके अंदर तो हमारा कितना बन जाएगा हमारा, तो ठीक है, इस एक तो ये तरीका है। लेकिन अगर ये तरीका आपको समझ में नहीं आ रहा है क्योंकि ये डेटा मतलब सिंपल सा है, लेकिन मैं जो समझाना चाह रहा हूँ फिर से एक बार आप समझो, 100 अपॉन 147, क्लियर है। अब इसको अगर मैं 100% कहता हूं, क्योंकि नीचे वाली वैल्यू 100%, तो ये ऊपर वाली वैल्यू इससे कितना कम है, 47 कम है। कितना कम है, 47 कम है। तो मुझे अगर ये परसेंटेज के फॉर्म में पता चल जाए कि 47 कितने परसेंट है, 47 कितने परसेंट है, तो इजीली निकल के आ जाएगा। तो आप एक चीज देखो कि 14.7% बराबर 10%, तो दस सौ परसेंट, तो दस परसेंट इक्वल टू कितना हो जाएगा, 14.7 हो जाएगा। अगर मैं इसका 3 टाइम्स करूं, अगर मैं इसका कितना करूं 3 टाइम्स, तो 30% तो हमारा 47 से ज्यादा हो जाएगा। अगर मैं इसका 2 टाइम्स करूं तो कितना हो जाएगा, 28, यानी कि 29.4%। तो 29 अगर हमारा कितने परसेंट बन जाएगा, 20% बन जाएगा। क्लियर है बात। अगर मैं इसका 3 टाइम्स करूं तो 3 टाइम्स हमारा कितना हो जाएगा, 40।
टू और सेवन का थ्री टाइम्स इक्कीस, फोर्टी टू यानी कि फोर्टी फोर पॉइंट थ्री, ये हो जाएगा थर्टी परसेंट, यानी कि थर्टी परसेंट तो सौ परसेंट से ये कम होने वाला है ही, तो यानी कि सेवेंटी परसेंट से तो नीचे वैल्यू आने वाली है, तो सारे ही ऑप्शन सेवेंटी परसेंट से नीचे हैं। अब ये बताओ कि फोर्टी फोर पॉइंट थ्री फोर्टी सेवन से कितनी दूर है, यानी कि ये थ्री पॉइंट सेवन और दूर है। तो एक बात बताओ कि अगर ये दस परसेंट बराबर हमारा फोर्टीन पॉइंट सेवन है तो एक परसेंट बराबर कितना होगा, तो एक परसेंट बराबर होगा one point four, one point four seven होगा। तो एक बात बताओ थ्री पॉइंट सेवन के पास पहुंचने के लिए आपको कितना करना पड़ेगा, लगभग डबल पे जाना पड़ेगा, लगभग डबल पे जाना पड़ेगा। तो इसका मतलब दो परसेंट और कम, तो आंसर कितना बन जाएगा हमारा सिक्सटी एट परसेंट। एक तो तरीका ये हो गया। अगर ये समझ नहीं आया तो सिंपल सिंपल क्या करो, ऊपर आपका टू हंड्रेड आया था, नीचे आपका कितना आया था, नीचे आया था fourteen into twenty one into hundred कर दो, सिंपल सा सॉल्व करो, इसको सेवन लिखो, इसको हंड्रेड लिखो और ये हंड्रेड आ गया इंटू हंड्रेड आ गया, नीचे कितना बन जाएगा सेवन और ये वन फोर्टी सेवन। इसको आप सीधा सीधा डिवाइड कर लो तो वन डबल ये वन फोर्टी सेवन, इसको डिवाइड करो आंसर निकल कर आ जाएगा। तो हज़ार में डिवाइड होगा सबसे पहले, सौ में तो होगा नहीं, हज़ार में डिवाइड होगा, डिवाइड करोगे आंसर निकल के आ जाएगा सिक्सटी एट परसेंट हमारा इसका आंसर होगा। क्लियर हुई बात आपको? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या लिखा हुआ है देखिए, in case of which of the following countries the difference between the run scored in ODI and T twenty is the second lowest. एक बात सोचो, आपका ओडीआई में बनने वाला कितना था, ओडीआई इसमें थे हमारे अट्ठाईस सौ, टी ट्वेंटी में कितने थे दो हज़ार। रेशियो मेथड समझा रहा हूं, जो कि pie chart के लिए मैं सबसे ज़्यादा यूज करता हूं, यहां पर मैंने यूज किया नहीं था अभी तक। अगर मैं इसको यहां देखूं तो ये सेवन, चार से करने पर ये फाइव, कोई समस्या नहीं इतने में, सेवन इस टू फाइव निकल के आया है। क्लियर है बात आपको इतनी? ठीक है। आप एक चीज देखो, मैं इसको सेवन हंड्रेड कर दूं, इसको फाइव हंड्रेड कर दूं। अब यहां पर पॉइंट की वैल्यू दी गई है ओडीआई में, तो इसको हम क्या कर दूं, इसको हम कर देते हैं कितना फोर्टीन हंड्रेड, इसको कितना कर देते हैं वन थाउजेंड। आसान हो जाएगा डेटा। अब कैसे आसान होगा देखो, अब इधर आ जाओ, ये जो लिखा हुआ है ना श्रीलंका, तो श्रीलंका में ओडीआई के पास चलो, श्रीलंका में ओडीआई के पास नौ परसेंट, चौदह सौ का नौ परसेंट निकालो कितना आ जाएगा फोर्टीन इंटू नाइन, और फोर्टीन इंटू नाइन कितना होता है वन ट्वेंटी सिक्स। क्लियर है? माइनस टी ट्वेंटी के पास चलो श्रीलंका में ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो परसेंट, और एक हज़ार का ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो परसेंट कितना निकल के आएगा भाई, ट्वेल्व पॉइंट फाइव का अगर मल्टीप्लाई अगर हम किससे कर देंगे, टेन से कर देंगे तो एक सौ पच्चीस। क्लियर है बात आपको? ये डिफरेंस वन आया।
सबसे छोटा डिफरेंस हो सकता है, हो सकता है जीरो भी आ जाए। देखो अब पाकिस्तान के पास चलो, पाकिस्तान है हमारा ओडीआई में देखने पर पाकिस्तान 10.50 है, 1400 का 10.5 करो या फिर 700 का 21% करो, बात एक ही है भाई समझो, या तो 1400 का 10.5% करो या इसमें से दो निकाल के इसको दे दो, तो या तो आप 700 का 21% करो, तो ये कहना ज़्यादा आसान हो रहा है ना। तो सेवन इंटू ट्वेंटी वन यानी कि कितना बनेगा सेवन और वन फोर्टी सेवन। क्लियर है बात आपको, ये हमारा इसका बन रहा है, ठीक है। अब इसके बाद टी ट्वेंटी पे चलो पाकिस्तान के, तो पाकिस्तान का T twenty nine point five zero percent, तो ये बन गया नाइन्टी फाइव। क्लियर है बात आपको, ये कितना बन गया नाइन्टी फाइव। डिफरेंस निकालोगे तो कितना बनेगा हमारा फिफ्टी टू, डिफरेंस कितना बना फिफ्टी टू। अब आ जाओ साउथ अफ्रीका पे, इधर साउथ अफ्रीका पे, साउथ अफ्रीका की बात करो तो यहाँ साउथ अफ्रीका 12.5 है, तो या तो आप कह दो 1400 का 12.5, वही बात फिर से आ गई ना, या तो कह दो 1400 का 12.5, या फिर क्या कह दो आप यहाँ पर 700 का 25%, और 700 का 25% कितना बनेगा, 700 का 25% कितना बनेगा 175। क्लियर है बात आपको, कितना बनेगा 175, क्योंकि 25 इंटू छः एक सौ पचास, तो 175। अब मैं बात करता हूं साउथ अफ्रीका में फिर से आ जाता हूं 16.5, तो ये बनेगा माइनस के 165। क्लियर है बात आपको, तो ये कितना डिफरेंस बना हमारा 175 और 165 यानी कि 10 का डिफरेंस बना। क्लियर है बात आपको। अब मैं बात करता हूं साउथ अफ्रीका के बाद वेस्ट इंडीज की। वेस्ट इंडीज में बात करें यहां पर तो कितना बन रहा है चौदह परसेंट, चौदह परसेंट, चौदह परसेंट कितने का चौदह सौ का, तो चौदह इंटू चौदह यानी कि एक सौ चवालीस। और यहाँ पर वेस्ट इंडीज यानी कि अठारह परसेंट, यानी कि ये कितना हो गया हमारा अठारह परसेंट का मतलब एक सौ अस्सी, अठारह परसेंट का मतलब कितना हो गया अठारह परसेंट इंटू एक हज़ार, ठीक है। तो ये कैंसिल आउट हुआ, ये भी वेस्ट इंडीज का ही बात कर रहे हैं ना, तो ओडीआई, ओडीआई में वेस्ट इंडीज कितना है चौदह परसेंट है, तो चौदह परसेंट जब मैं निकालने गया तो चौदह परसेंट यानी कि एक सौ चवालीस हो गया, और यहाँ पर जब मैं अठारह परसेंट निकालने गया तो ये अठारह परसेंट हमारा कितना निकल के आएगा, हमारा कितने का अठारह परसेंट, एक हज़ार का अठारह परसेंट यानी कि एक सौ अस्सी निकल के आएगा। तो यहाँ पर डिफरेंस, सॉरी डिफरेंस समझना बड़े ध्यान से, यहाँ पर माइनस मत ले लेना इसको, डिफरेंस की बात हो रही है तो एक सौ अस्सी और एक सौ चवालीस का डिफरेंस निकालो, तो एक सौ अस्सी और एक सौ चवालीस का डिफरेंस कितना हो जाएगा आपका, हो जाएगा थर्टी सिक्स। अब आप देखो इसका थर्टी सिक्स, दूसरे पेन से आपको समझाता हूं, यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर इसका तो 36 डिफरेंस, इसका 10 डिफरेंस, इसका 52, इसका 1, सेकंड लोएस्ट कौन सा है ये है ना, और ये किसका था साउथ अफ्रीका का। Now South Africa will be the correct answer of this question. समझ में आया होगा किस तरीके से किया। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है देखिए, The runs scored by the batsman against West Indies in T20 is approximately what percent at the run scored against Australia in ODI? तो अब सबसे पहले बात हो रही है वेस्ट इंडीज की टी ट्वेंटी की, तो वेस्ट इंडीज टी ट्वेंटी, तो सबसे पहले वेस्ट इंडीज के पास चलो, कहाँ है वेस्ट इंडीज, ये चौदह परसेंट नहीं टी ट्वेंटी में अठारह परसेंट अभी निकाला था।
180। अब बात करते हैं what percent of run, percent की बात हो रही है तो परसेंट पे तो हम रेशियो फॉर्म लेकर चल सकते हैं ना, ये चीज भी समझनी है, परसेंट पे रेशियो फॉर्म लेकर चल सकते हैं, एग्जैक्ट वैल्यू पे नहीं लेकर चल सकते हैं। अब यहां पर बात करते हैं what percent run score against Australia in ODI. Australia कहाँ है, ये रहा। ओडीआई की बात करो, ओडीआई में कितना था हमारा 17.5 था, मैंने बोला डबल कर दो तो जो हमारा वहां पर 1400 था वो 700 बचेगा। इधर कितना हो जाएगा 35, 35 इंटू सात सौ हो जाएगा, यानी कि सेवन इंटू थर्टी फाइव। क्लियर है बात आपको? अब बड़े ध्यान से समझो इसमें कि अगर मैं इसको 5 से कैंसिल कर दूं तो ये 7, और इसको 5 से कैंसिल कर दूं तो ये कितना आ जाएगा हमारा तीन, थर्टी सिक्स। तो ये तो बन गया 36 और ये कितना बन गया 49। क्लियर है बात इतनी आपको? ठीक है। अब मैं इसको क्या करना चाहूं, अगर मैं इसको देखूं ये कितना कम है इससे, उसने पूछा ये है कि the run score of the batsman against West Indies twenty approximately what percent run score against Australia in ODI. तो आप एक चीज देखो कि ये 49 है, ये अपने आप में 100% होगा, तो 4.9 कितना होगा भाई, ये 10% होगा, और 0.49 कितना होगा, ये हमारा 1%। क्लियर है इतनी बात? अब ये कितना कम है इससे, ये इससे कितना कम है, ये इससे कम है आपका कितना, अगर मैं देखूं तो तेरह, थर्टीन कम है। तो ये बताओ कि 4.9 यानी कि 4.9 बराबर तो 10% होता है, तो 4.9 का डबल करो तो कितना हो जाएगा हमारा, 4.9 का डबल करो तो अप्रॉक्स आप 10 पे पहुंचोगे ना, यानी कि 9.8 पे पहुंचोगे। 9.8 बराबर तो 20% हो गया। यानी कि एक बात तो समझ में आ गई कि आंसर हमारा 80% से तो नीचे का ही होना है, आंसर हमारा 80% से तो छोटा ही होना है, ठीक है आंसर। अब एक बात बताओ कि अगर मैं 9.8 और 13 तक पहुंचने में मुझे कितनी दूरी और तय करनी पड़ेगी, तो 3.2 और करनी पड़ेगी। 3.2 का मतलब ये हुआ कि आप 10% से तो नीचे ही रहोगे, 10% से तो नीचे ही रहोगे, तो और 10% तो कम कर नहीं सकते हो, तो आंसर हमारा 70% से तो ऊपर ही रहेगा, तो 70% से ऊपर यानी कि ये आंसर नहीं हो सकता। क्लियर है बात आपको? अब देख लो, अगर मुझे 3.2 पे पहुंचना है तो इसको हम कितना कर दें मल्टीप्लाई, इसमें हम कितने का मल्टीप्लाई करें कि लगभग हम 3.2 पे पहुंच जाएं। तो अगर मैं पाँच चार बीस, सात चार अट्ठाईस और नौ चार छत्तीस, तो मैं 9 से करता हूं इसका, तो 0.49 में अगर आप 9 का मल्टीप्लाई करते हो तो हमारा कितना बनेगा, नौ पाँच पैंतालीस, नहीं हम करते हैं 8 से, 8 से करते हैं तो आठ पाँच चालीस, नहीं 7 से करो, 5 मान के चलो ना इसको, पॉइंट फाइव, सात पाँच पैंतीस, यानी कि इसके आसपास हम पहुंच सकते हैं 7 के आसपास। तो देखो 7 के आसपास हम पहुंच सकते हैं, तो यहाँ से अगर हम देखें तो 80 से ये 9% कम था, तो 9 तो है नहीं, तो ये नहीं होगा। 75 यानी कि 5% कम था, तो 5 से भी नहीं बन रहा, तो ये भी नहीं है, ये कैंसिल आउट हो ही गया, तो ये आंसर होगा हमारा। तो इसका मतलब क्या हुआ, 73 will be the correct answer of this question. तो हम कह सकते हैं कि 73 हमारा आंसर होगा। ऐसे कर लो, नहीं तो आपका thirty six upon forty nine आया था ना, इसमें इंटू हंड्रेड कर देना, इसमें इंटू हंड्रेड कर देना और छत्तीस सौ डिवाइडेड बाय उनचास को सॉल्व कर लेना, आंसर निकल आएगा। मैं तो वो तरीका बता रहा हूं जो आपके बिना पेन के हो सकते हैं। आपको पता है फोर्टी नाइन हमारा सौ परसेंट होगा, फोर पॉइंट नाइन हमारा दस परसेंट होगा, point four nine one percent होगा, छत्तीस हमारा उनचास से तेरह कम है, और जब तेरह कम है तो तेरह की परसेंटेज फॉर्म बनाओ। तेरह की परसेंटेज फॉर्म बनाने का मतलब फोर पॉइंट नाइन का डबल कर दो तो नाइन पॉइंट एट पे पहुंच गए। तो यानी कि तेरह का बनाने के लिए हम बीस परसेंट से भी तेरह ज़्यादा होगा। और आगे बढ़ो, कमी कितने की बची, कमी बची थ्री पॉइंट टू की, तो थ्री पॉइंट टू कितना होगा, point four nine one percent होगा। तो पॉइंट फोर नाइन में अगर हम सात का मल्टीप्लाई करें तो लगभग थ्री पॉइंट टू के पास पहुंच जाएंगे, लगभग थ्री पॉइंट टू। तो इसका मतलब ट्वेंटी परसेंट हम पहले ही तेरह के लिए पहुंच चुके थे और कितना पहुंच गए सात, तो सत्ताईस परसेंट हमारा तेरह लगभग है, लगभग सत्ताईस परसेंट। तो सौ में से सत्ताईस परसेंट कम करो तो आंसर कितना बन गया, सेवेंटी थ्री आंसर बन गया। तो seventy three will be the correct answer of this question. ठीक है, चलिए next question. If the batsman had scored two eighty runs against Pakistan in T twenty match, what would have been the percentage in T twenty match if the total run score in T twenty remains same? देखो, पाकिस्तान ने दो सौ अस्सी रन बनाए, कितने में, टी ट्वेंटी में। पाकिस्तान ने दो सौ अस्सी रन बनाए टी ट्वेंटी। तो इसका मतलब हमको पता है कि नाइन पॉइंट फाइव ये दो सौ अस्सी के बराबर है, नाइन पॉइंट फाइव परसेंट ये दो सौ अस्सी के बराबर है। क्लियर है बात आपको कि नहीं? अब आप एक चीज देखो, यहां पर उसने ये कहा है if the batsman had scored two eighty runs against Pakistan in T twenty match, what would have been its percentage in the T twenty match if the total run score in T twenty remains same. तो ये बताओ, अगर पहले वाली कंडीशन चलती तो उसके नाइन पॉइंट फाइव परसेंट थे, लेकिन अब वो इसको नहीं लेना चाहता है, अब इस दो सौ अस्सी से कंपेयर करना चाहता है, क्योंकि अगर नाइन पॉइंट फाइव लेकर चलते तो कुछ और निकलती वैल्यू हमारी। ठीक है, अब दो सौ अस्सी से लेकर चलना चाह रहा है और एग्जैक्ट वैल्यू कितनी है, दो हज़ार। अब परसेंटेज बना दो, कितना आसान है। ये हमारा कितना निकल के आ गया, चौदह percent will be the correct answer of this question. यानी कि यही तरीका है, इसी तरीके के क्वेश्चन आते हैं, यही मेथड यूज होते हैं। तो इतने सिंपल क्वेश्चन आपके प्रीलिम्स में पूछे जाते हैं, तो बिल्कुल भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, पूरे जोश के साथ रहिएगा और तैयारी अपनी बनाए रखिएगा, आपका सिलेक्शन पक्का है। आप स्कोर फोर्टी आउट ऑफ फोर्टी करोगे। ठीक है, बस स्मार्ट टेक्निक अपनाना, जैसे मैंने बताया कि कितना कम है कितना ज़्यादा है तो उसका परसेंटेज फॉर्म निकालो, तो इसमें क्या होगा, आप कैलकुलेशन में नहीं फंसोगे। ठीक है, इनको हम जितनी भी डीआई कराएंगे, जहां भी परसेंटेज की बात होती है वहां हम समझाने की कोशिश करते हैं इसको। ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद, इसी तरीके से जुड़े रहिएगा और लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि बार बार कहना भी अच्छा नहीं लगता है और आप लोग करते हो और उसको शेयर भी करते रहिएगा। Thank you so much.